हेलो एवरीवन, जय Hind. Welcome to your YouTube channel TheConcept. चलिए आज बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट Bilaspur के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हम टोटल Bilaspur district के टॉप के 50 MCQs question देखेंगे। उन टॉप 50 में से part 1 आज रिलीज होगा और part 2 नेक्स्ट डे। तो चलिए part 1 के बारे में बात करते हैं Bilaspur district के टॉप 50 क्वेश्चंस के part 1। पहला क्वेश्चन है, how many dhars in Bilaspur district. Bilaspur district में कितनी धार्स हैं? तो ऑप्शन ए 5, बी 6, सी 7, डी 8। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 7 धार्स हैं आपके Bilaspur district में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following dhar is not located in Bilaspur district. इन चार ऑप्शन में से ऐसी कौन सी धार है जो Bilaspur district में नहीं है? बंदला जो आपको Bilaspur में मिलेगी, चूड़धार जो आपको सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में मिलेगी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, करेक्ट आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following valley is not located in Bilaspur district. कौन सी ऐसी वैली मीन्स घाटी है जो Bilaspur जिला में नहीं है? सतलुज है, चौंटो है, चौंतरा वैली। चौंतरा वैली आपके कहाँ पे मिलेगी? मंडी डिस्ट्रिक्ट में। तो Bilaspur district में कौन सी नहीं है? ऑप्शन सी है आपका correct answer, Chauntra. Fourth question है, old name of Bilaspur town. Bilaspur कस्बे का पुराना नाम क्या है? A option Byaspur, B option Kahlur, C option Kotla, D option none of these. तो इसका करेक्ट आंसर है option A Byaspur. Bilaspur town का पुराना नाम है ब्यासपुर। फिफ्थ क्वेश्चन है, ओल्ड नेम ऑफ Bilaspur रियासत। Bilaspur प्रिंसली स्टेट यानी कि Bilaspur रियासत का पुराना नाम क्या है? A option Byaspur, B option आपका Kahlur, C option Kotla, D option none of these. तो जो Bilaspur रियासत का पुराना नाम है वो है कहलूर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, कहलूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाउंडर ऑफ Bilaspur रियासत। Bilaspur रियासत का फाउंडर कौन था? A option Kahal Chand, B option Deep Chand, C option Bhim Chand, D option Bir Chand. तो चलिए जानते हैं इसका करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर है डी, बीरचंद। राजा बीरचंद ने ही Bilaspur रियासत की स्थापना की थी, या सिंपल शब्दों में बोले कहलूर रियासत की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर सेवंथ है, फाउंडर ऑफ Bilaspur टाउन। जो Bilaspur कस्बा है उसकी नींव किसने रखी है? ए ऑप्शन है बीरचंद, बी ऑप्शन है Kahal Chand, C option Deepchand, D option Bhimchand. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, राजा दीपचंद। राजा दीपचंद ने Bilaspur टाउन की नींव रखी थी।
एट्थ क्वेश्चन है, which Raja of Bilaspur was contemporary of Mughal ruler Akbar? Contemporary का मतलब है समकालीन, एक ही समय में दोनों अपने अपने रियासत के राजा थे। तो जब Bilaspur का राजा कौन था? जब मुगल रूलर अकबर था। तो ऑप्शन ए है Meghchand, B option Abhisan Chand, C option Gyanchand, D option Beekchand. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ज्ञानचंद। राजा ज्ञानचंद ही Bilaspur के राजा थे जब मुगल रूलर अकबर था। नाइन्थ क्वेश्चन है, which Raja of Bilaspur adopted the Islam religion in the influence of Akbar? राजा कौन सा था Bilaspur का जिसने अकबर के इन्फ्लुएंस यानी उनसे प्रभावित होके अपना धर्म चेंज करके क्या कर लिया, इस्लाम धर्म को अपना लिया था? ए ऑप्शन है मेघचंद, बी ऑप्शन है अभिसन चंद, सी ऑप्शन है ज्ञानचंद, डी ऑप्शन है बीकचंद। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ज्ञानचंद। राजा ज्ञानचंद ने ही अपना धर्म बदल के इस्लाम धर्म को अपना लिया था अकबर से इन्फ्लुएंस होके। टेंथ क्वेश्चन है, लास्ट राजा ऑफ Bilaspur रियासत। तो Bilaspur रियासत का अंतिम राजा कौन था? A option Deepchand, B option Anand Chand, C option Beek Chand, D option Kahal Chand. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, राजा आनंद चंद Bilaspur रियासत का अंतिम राजा था। इलेवेंथ क्वेश्चन है, Kol dam hydro electric project is situated on which river? Kol dam जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो किस नदी पे है? ए ऑप्शन ब्यास नदी, बी ऑप्शन सतलुज नदी, सी ऑप्शन अलीखड, डी ऑप्शन सीरखड। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सतलुज नदी पे मिलेगा आपको कोल डैम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, जिसकी कैपेसिटी है करीबन 800 मेगावाट। और इसको ऑपरेट करता है कौन? एनटीपीसी। और इसको एस्टेब्लिश किया गया था with the help of Russia. Russia की मदद से इसकी स्थापना की गई थी Kol dam hydroelectric project. Twelfth question है, total wild life sanctuary in Bilaspur district. Bilaspur जिला में कुल मिला के कितने जीव अभ्यारण्य हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य? A option 1, B option 2, C option 3, D option 4। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 2। Bilaspur जिला में दो वन्य जीव अभ्यारण्य यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एक का नाम है गोविंद सागर और दूसरी का नाम है नैना देवी। तो ये दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेंगे आपको Bilaspur district में। थर्टीन क्वेश्चन है, who started Nalwadi fair of Bilaspur district? Nalwadi मेला जो Bilaspur जिला का है उसकी शुरुआत किसने की थी?
A James Scott, B William Hay, C option Lord Curzon, D option W Goldstein. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने नलवाड़ी मेले की शुरुआत की थी और ये मेला किया गया था 1889 में शुरू, और इसको पशु मेला भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? पशु मेला। और ये आपका ऑर्गेनाइज होता है मार्च अप्रैल मंथ में Bilaspur जिला में। और मैदान कौन सा है? वो है आपका लुहणू मैदान। बहुत बार मैदान के ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, total Vidhan Sabha seats of HP from district Bilaspur. Bilaspur जिला से हिमाचल में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? A option 4, B option 5, C option 7, D option 10। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, Bilaspur जिला से आपको विधानसभा की 4 सीटें मिलेंगी। फिफ्टीन क्वेश्चन है, Bilaspur became fifth district of HP in which year? Bilaspur Himachal का पांचवां जिला बना, पर किस वर्ष बना? A option 1948, B option 1951, C option 1954, D option 1960। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 1954। फर्स्ट जुलाई 1954 को Bilaspur को हिमाचल का पांचवां जिला बनाया गया था। इससे पहले Bilaspur पार्ट सी स्टेट था। सिक्सटीन क्वेश्चन है, Sutlej river enters Bilaspur district at which place? Sutlej नदी Bilaspur जिला में किस स्थान पर एंटर करती है? A option Barmana, B option Darla Ghat, C option Kasol, D option Bharadi Ghat. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कसोल नामक एक जगह है Bilaspur में, जहां पे बिलास सतलुज नदी Bilaspur में एंटर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, the book Bilaspur की कहानी वॉज ऑथर्ड बाय हुम? जो Bilaspur की कहानी बुक है उसका ऑथर कौन है? A option Raja Anant Chand, B option Akshar Singh, C option Bal Govind, D option Lalchand Prarthi. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अक्षर सिंह। अक्षर सिंह ने ही Bilaspur की कहानी किताब को लिखा था। क्वेश्चन नंबर 18 है, largest artificial lake of Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh की सबसे बड़ी मानव निर्मित या मैन मेड या आर्टिफिशियल लेक कौन सी है? A option Renuka lake, B option Govind Sagar lake, C option Chandratal lake, D option Chandranahan lake. तो इसका करेक्ट आंसर है option B Govind Sagar lake Himachal Pradesh की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है। Question number 19, which of the following fair is not celebrated in Bilaspur district? चार ऑप्शन में से कौन सा ऐसा मेला है, फेयर है जो Bilaspur जिला में नहीं सेलिब्रेट किया जाता है?
A option Naina Devi Mela, option B Guga Mela, option C Nalwadi Mela, option D Pauri Mela. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पौरी मेला। पौरी मेला मनाया जाता है आपका लाहौल स्पीति में त्रिलोकीनाथ मंदिर में। तो बाकी जो तीनों हैं वो बिलासपुर टाउन में ही मनाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर है option D. Question number twenty, who built the Naina Devi temple? Naina Devi मंदिर की स्थापना किसने की थी? A option Deepchand, B option Bheekchand, C option Meghchand, option D Birchand. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बीरचंद। बीरचंद ने ही कहलूर रियासत की स्थापना की और नैना देवी मंदिर की स्थापना की, और मंदिर की जगह जो नैना देवी है उसी को ही अपनी क्या बना दिया था? कैपिटल बना दिया था। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, which Raja of Bilaspur invited Amar Singh Thapa to fight against Raja Sansar Chand of Kangra? Bilaspur के कौन से राजा ने नेपाली कमांडर अमर सिंह थापा को राजा संसार चंद के खिलाफ लड़ने के लिए बुलाया? A option Bhimchand, option B Mahanchand, option C Hira Chand, option D Ajmer Chand. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी महान चंद। राजा महान चंद ने ही अमर सिंह थापा को राजा संसार चंद से लड़ने के लिए बुलाया था और इनके बीच युद्ध महल मोरिया में हुआ था, जो कि डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है। Question number twenty two, which cement company is located at the Barmana of district Bilaspur? कौन सी सीमेंट की कंपनी बरमाना में लोकेटेड है बिलासपुर जिला के? A option Ambuja, B option ACC, C option UltraTech, D option इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एसीसी, जो सीमेंट कंपनी है जो आपके बरमाना में लोकेटेड है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर के। Twenty third question, Bilaspur town is located on the bank of which river? जो बिलासपुर कस्बा है वो किस नदी के किनारे है? A option Beas, B option Sutlej, C option Alikhad, D option Parvati river. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सतलुज। सतलुज नदी के किनारे मिलेगा आपको Bilaspur town. Twenty fourth question, largest fish breeding farm of Asia is located at which place? Asia का सबसे बड़ा मछली पालन केंद्र कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये आपको मिलेगा बिलासपुर जिला में। बट बिलासपुर जिला में कहाँ पे है? A option Bilaspur town, B option Ghumarwin, C option Deoli, D option Kothipura. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दियोली में मिलेगा आपको largest fish breeding farm of Asia, और एशिया का ही सबसे बड़ा है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। ट्वेंटी फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन है part 1 का, only AIIMS of HP is located in which district? Himachal का एकमात्र एम्स जो रिसेंटली ही शुरू हुआ है वो हिमाचल किस जिले में है? A option Bilaspur, B option sorry A option Hamirpur, B option Shimla, C option Bilaspur, D option Kangra. तो इसका करेक्ट आंसर है option C district Kangra Bilaspur में मिलेगा आपको एकमात्र एम्स जो कि हिमाचल में है। डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर रिसेंटली ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी इनॉग्रेशन की थी।
तो ये थे part 1 के 25 क्वेश्चन। part 2 के आपके नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे part 2 के नेक्स्ट 25 क्वेश्चन जो कि Bilaspur जिला को कवर करेंगे। video lecture आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो को Like करें, कमेंट करें, Share करें और आपके अपने चैनल TheConcept को सब्सक्राइब करें। Thank you, जय हिंद।